नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। 1 अप्रैल 2024 से पाँच नए नियम लागू, इन नियमों का पालन करना अनिवार्य, तभी आएगी बैंक खाते में Pension. आज की यह जानकारी सभी दिव्यांग, विधवा, तलाकशुदा, वृद्धावस्था आदि Pension धारकों के लिए है। यदि आप भी एक Pension धारक है, सरकार से दिव्यांग, विधवा, तलाकशुदा, वृद्धावस्था या आदि किसी भी एक Pension का लाभ प्राप्त कर रहे हैं, आज की यह खबर, यह जानकारी आपके लिए ही है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से हम आपको Pension से संबंधित पाँच नए नियम जो लागू होने जा रहे हैं उसके बारे में जानकारी देने जा रहे हैं। और यह जानकारी उन Pension धारकों के लिए भी है जिनकी Pension पिछले तीन महीने से, छः महीने से, सात महीने से या एक वर्ष से अधिक का समय हो चुका है, Pension राशि बैंक खाते में नहीं आ रही, तो वह भी Pension धारक इस वीडियो को जरूर देखिएगा। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। Pension नियमों को लेकर एक बड़ा अपडेट जारी किया गया है। सभी दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा Pension धारकों के लिए इन नियमों का पालन करना अनिवार्य है, अन्यथा कभी भी यह Pension धारक अपनी Pension अपने बैंक खाते में नहीं ले पाएँगे, लाभ नहीं ले पाएँगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार की देखरेख में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय Pension योजना चलाई जा रही है। इस योजना के तहत पात्र दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था या तलाकशुदा लाभार्थियों को Pension राशि दी जाती है। और एक दूसरी Pension योजना भी चलाई जा रही है जो कि राज्य सरकार की तरफ से चलाई जाती है। एक Pension योजना है जो कि केंद्र सरकार की तरफ से चलाई जाती है, जो सभी राज्य में माननीय है, और एक होती है राज्य सरकार की Pension योजना। अब देखिए, जो केवल राज्य के अधीन आने वाले पात्र Pension धारकों के बैंक खाते में Pension राशि को ट्रांसफर करती है, वह राज्य सरकार की तरफ से चलाई गई Pension योजना।
सभी राज्य सरकार की तरफ से एक अलग-अलग pension राशि को निर्धारित करके प्रदेश राज्य के अधीन आने वाले pension धारकों को दी जाती है। अब देखिए, सभी राज्य में अलग-अलग pension राशि को निर्धारित करके राज्य सरकार लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफर करती है। किसी राज्य में चार हजार रुपये प्रति महीना pension राशि दी जा रही है, जो कि बिहार राज्य है। छह सौ रुपये प्रति महीना एमपी सरकार यानी कि मध्य प्रदेश सरकार दे रही है। पाँच सौ रुपये से लगाकर एक हज़ार पाँच सौ रुपये तक की pension राशि राजस्थान राज्य लाभार्थियों बैंक खाते में ट्रांसफर कर रहा है। और एक हज़ार रुपये जो pension राशि है यह उत्तर प्रदेश सरकार दे रहा है। हम आपकी जानकारी के लिए बता दें, जो उत्तर प्रदेश राज्य सरकार है वह एक हज़ार रुपये प्रति महीना pension देता है, लेकिन हर महीने लाभार्थियों के बैंक खाते में pension राशि को ट्रांसफर नहीं करता। करता है तीन महीने के अंतराल पर, तो तीन महीने के हो जाती है तीन हज़ार रुपये। जी हाँ, तीन महीने के pension हो जाती है तीन हज़ार रुपये। तीन महीने के अंतराल पर यह दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था और तलाकशुदा लाभार्थियों बैंक खाते में pension राशि को ट्रांसफर करता है। अब बात करते हैं कि पंद्रह सौ रुपये प्रति महीना किस राज्य में सरकार दे रही है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उत्तराखंड राज्य के अधीन आने वाले लाभार्थियों के बैंक खाते में जो पात्र pension धारक हैं उनको एक हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति महीना राज्य सरकार दे रही है। दो हज़ार पाँच सौ रुपये दिल्ली सरकार लाभार्थियों को देती है। तीन हज़ार रुपये प्रति महीना pension हरियाणा राज्य के अधीन आने वाले दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठ अवस्था या तलाकशुदा लाभार्थियों को सरकार दे रही है। बात करते हैं pension का लाभ लेने के लिए इन नियमों का पालन करना अनिवार्य है, तभी आप अपनी pension ले सकते हैं। और यदि किसी pension धारक की तीन महीने से, छः महीने से, सात महीने से या आठ महीने से, यहाँ तक कि एक वर्ष से अधिक समय हो चुका है, बारह महीने से अधिक का समय हो चुका है, बैंक खाते में pension राशि नहीं आई है, तो ऐसे सभी pension धारकों को इन नियमों का पालन करना अनिवार्य है। जैसे आप इन नियमों का पालन कर लेते हैं तो जो आपकी रुकी हुई pension है वह भी आपके बैंक खाते में आना प्रारंभ हो जाएगी। बस आप इन नियमों का ध्यान से पालन करना है और इसको आपको अच्छे से समझना है। हम साथ-साथ डॉक्यूमेंट भी आपको बताएंगे और क्या नियम है वह भी जानकारी आपको दे देते हैं। देखिए ध्यान से समझिएगा। बात करते हैं पहले नियम के बारे में। तो जो पहला नियम है pension से संबंधित, यह कहता है जिस किसी pension धारक का दस वर्ष से अधिक पुराना आधार कार्ड है, सबसे पहले pension धारक को अपने आधार कार्ड को अपडेट कराने की आवश्यकता है। अपडेट क्या कराना है? अपना फोटो आपको अपडेट कराना है।
अपडेट कराना है। यदि एड्रेस में कोई गलतियां हो रही तो एड्रेस ठीक कराइए, जन्म तिथि में कोई गलतियां हो रही तो जन्म तिथि ठीक कराइए, नाम में, नाम की मात्रा में कोई गलती हो रही है हिंदी या इंग्लिश में तो उन गलतियों को ठीक कराइए। ये कार्य सबसे पहले pension धारक को करना है। चाहे आप दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था, कुष्ठ अवस्था किसी भी pension का लाभ ले रहे थे, pension रुक रही है तो इन नियमों का पालन करें। ठीक है, बात करते हैं यदि pension देखिए रुक रही है, आधार कार्ड को अपडेट कराने के बाद pension में आपको यह डॉक्यूमेंट अपना लगाना है। मान लीजिए आपने अपना आधार कार्ड अपडेट करा लिया, अपडेट कराकर आपका आधार कार्ड आ चुका है, बैंक खाते में आपकी pension नहीं आ रही, pension राशि रुक रही है, तो उसके बाद आपको जो कार्य करना है pension से संबंधित, जहां पर भी आपको अपना आधार कार्ड लगाना है, अपडेट कराने के बाद ही आप उसको लगाइएगा, अन्यथा आप pension के जो कार्य कर रहे हैं सभी आपने कार्य पूरे कर लिए, फिर भी आपके बैंक खाते में आपकी pension नहीं आ पाएगी। तो ये कार्य आपको तभी करना है यदि किसी pension धारक का 10 वर्ष से अधिक पुराना आधार कार्ड है, तो सबसे पहले अपने आधार कार्ड को अपडेट जरूर करा, करा लीजिएगा। बात करते हैं दूसरे नियम के बारे में। ध्यान से समझिए कि अपडेट आधार कार्ड कहां पर इस्तेमाल होने वाला है, वह भी आपको समझ आएगा। दूसरा नियम है pension का ई के वाई सी कह सकते हैं आप या के वाई सी कह सकते हैं। इसी के साथ आप इसको आधार वेरिफिकेशन भी बोल सकते हैं। बात एक ही है, नाम अलग-अलग है लेकिन कार्य एक ही है। जिसने अपना आधार वेरिफिकेशन नहीं कराया वह जल्द से जल्द अपना यह कार्य पूरा कर लीजिए। अब देखिए आप इसको समझ गए होंगे, आधार वेरिफिकेशन यानी कि आपको अपना आधार से संबंधित ई के वाई सी कराने की आवश्यकता है, जो कि नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर जाकर होगा, सी एस सी सेंटर पर, जिसे जन सुविधा केंद्र भी बोला जाता है। इसमें आपके आधार कार्ड की आवश्यकता होने वाली है। आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लगा हुआ है उस पर एक ओ टी पी आएगा, उसकी आवश्यकता होने वाली है। इन दोनों डॉक्यूमेंट के माध्यम से आप अपनी pension का ई के वाई सी करा सकते हैं। अब समझ आ गया आपको कि आधार कार्ड सबसे पहले अपडेट कराना है, उसके बाद जिसका ई के वाई सी कंप्लीट नहीं है तो दोबारा यानी कि फिर आपको अपना ई के वाई सी कराना है pension का। समझिए, बात करें pension का ई के वाई सी कराने को, तो ये कार्य आपको कराना है। बात करते हैं दूसरे कार्य के बारे में, यानी कि तीसरा। पहला है आधार अपडेट, दूसरा है pension kyc. अब जो तीसरा नियम है वह कहता है जिस किसी pension धारक ने अपना आधार सीडिंग, ध्यान से समझिए, आधार सीडिंग का कार्य पूरा नहीं कराया, कृपया अपने बैंक में जाकर यह कार्य पूरा जरूर करा ले। अब आधार सीडिंग क्या होता है?
आधार सीडिंग आप कह सकते हैं, आधार सीडिंग बोलिए या आधार सीडिंग मैपिंग बोलिए या NPCI Mapping बोलिए, बात एक ही है। ये कार्य आपको अपने बैंक में जाकर कराना होगा। उनको बोलिए कि हमें आधार सीडिंग कराना है, हमारी pension रुक रही है, तो वे आपको एक फॉर्म देंगे। वह फॉर्म भरकर आपको जमा करना है, जिसमें बैंक की डिटेल मांगी जाती है, आधार कार्ड की डिटेल मांगी जाती है। भरकर आपको साइन अंगूठा लगाकर जमा कर देना है। कुछ दिनों के अंदर ही आपका NPCI Mapping या आधार सीडिंग का कार्य कंप्लीट हो जाएगा। क्योंकि बहुत से ऐसे pension धारक हैं जिनको आधार बेस्ड पेमेंट किया जाता है, जिनको सरकार यानी कि जिस कैटेगरी के pension धारक को सरकार आधार बेस्ड पेमेंट कर रही है, जिसका ये अधूरा है, उनकी pension रुक रही है। उत्तर प्रदेश में वृद्धावस्था pension धारक को वृद्धावस्था pension धारक को आधार बेस्ड पेमेंट किया जाता है, तो ये कार्य करना अनिवार्य है। और भी अन्य राज्य हैं जिनमें आधार बेस्ड सरकार पेमेंट कर रही है pension धारकों को। बात करते हैं अगले कार्य के बारे में, यानी कि चौथे कार्य के बारे में। जिस किसी भी pension धारक का जॉइंट बैंक खाता जॉइंट बैंक खाता है तो जल्द से जल्द आप उस खाते को सिंगल करा लीजिए, यानी कि आपका अकेले का ही बैंक खाता होना चाहिए। यदि किसी का जॉइंट बैंक खाता है, pension राशि बैंक खाते में ट्रांसफर नहीं की जाएगी। जल्द से जल्द आप अपना यह कार्य कर लीजिए, तभी आप अपनी रुकी हुई pension ले सकते हैं। अब देखिए, यदि किसी की जॉइंट खाता है किसी भी pension धारक का, तो ये एक बड़ा कारण है जिस वजह से लाभार्थियों की pension रुक जाती है। तो जिसका भी जॉइंट खाता है वह आप अपना अलग करा लीजिएगा। बात करते हैं, देखिए, यानी कि किसी का भी जॉइंट खाता नहीं होना चाहिए, केवल pension धारक का ही अनिवार्य है। बात करते हैं पांचवें नियम के बारे में। जिस किसी pension धारक के pension एप्लीकेशन फॉर्म में गलतियां हो रही है, अब देखिए दोस्तों, गलती किसी भी प्रकार की हो सकती है। आपके आवेदन फॉर्म में जो गलती हो रही है, नाम में गलती हो सकती है, स्पेलिंग्स में गलतियां हो, हो सकती है, या डेट ऑफ बर्थ में गलती हो सकती है, या एड्रेस में गलतियां हो सकती है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन में, बैंक की डिटेल में कहीं पर भी गलतियां हो सकती है। तो इन सभी गलतियों को ठीक कराने के लिए आपको अपने ज़िला समाज कल्याण या विकास भवन या प्रखंड में जाना है। वहाँ पर अधिकारी बैठे होते हैं, उनसे संपर्क कीजिए, बातचीत कीजिए, बताइए कि हमारी इतने दिनों से pension नहीं आ रही है। तो आपको कुछ डॉक्यूमेंट बोलेंगे, जैसे कि आपका आधार कार्ड, आपका आधार कार्ड, बैंक की पासबुक और बैंक की छः महीने की या एक वर्ष की बैंक स्टेटमेंट आपको बोला जाएगा, तो ये आप निकलवा कर लेकर चले जाइएगा। अधिकारी स्वयं देखेंगे कि किस महीने से pension रुक रही है और pension रुकने का आखिरकार क्या कारण है। तो वहाँ पर जैसे आप लेकर जाएंगे आपको बता दिया जाएगा कि कब तक आपकी pension आपके बैंक खाते में आ सकती है। Pension धारकों का विकास भवन या जिला समाज कल्याण से ही पूरा निवारण किया जाएगा, क्योंकि अधिकारियों के हाथ में ही होता है जिला समाज कल्याण में या विकास भवन में जो बैठे होते हैं। जिस किसी भी pension धारक की एप्लीकेशन फॉर्म में गलतियां हैं तो वह अपनी गलतियां कुछ इस प्रकार से ठीक करा सकते हैं, जो कि हमने आपको बता दिया। अब यहाँ से आप समझ गए होंगे कि सबसे पहले जो नियम बना गया है वह आधार कार्ड को अपडेट कराने के लिए बना गया है। केवल आधार कार्ड उन pension धारकों को अपडेट कराना है जिसका 10 वर्ष से अधिक समय हो चुका है, उनका आधार कार्ड पुराना है, अपडेट नहीं हुआ है। यही वे कारण है जिसकी वजह से लाभार्थियों की pension रुक जाती है, बैंक खाते में नहीं पहुंच पाती। यदि आपकी भी pension रुक रही है, आप इन सभी नियमों का तरीके से पालन कीजिएगा तो जो आपकी रुकी pension है वह दोबारा से आपके बैंक खाते में आना प्रारंभ हो जाएगी। उत्तर प्रदेश में तो सरकार जो रुकी pension है एक साथ ही नौ नौ हज़ार रुपये, नौ नौ हज़ार रुपये, छः हज़ार रुपये या पाँच हज़ार रुपये एक साथ लाभार्थियों के बैंक खाते में ट्रांसफ़र कर रही है। देखिए यहाँ पर हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि उत्तर प्रदेश में फिलहाल जनवरी, फरवरी, मार्च महीने की pension एक साथ लाभार्थियों बैंक खाते में सरकार ट्रांसफर कर रही है। हरियाणा राज्य में भी फरवरी महीने की pension तीन तीन हजार रुपये लाभार्थियों के बैंक खाते में सरकार ट्रांसफर करने में लगी हुई है। उत्तराखंड राज्य भी सरकार pension दे रहा है। इसी प्रकार से यहाँ पर देखिए और भी अन्य राज्य हैं जिनमें होली से पहले ही लाभार्थियों के बैंक खाते में pension को ट्रांसफर किया जा रहा है। अब देखिए आप सभी pension धारकों से यह निवेदन है कि जल्द से जल्द आप अपना यह कार्य पूरा कीजिएगा, तभी आपको जल्द से जल्द pension राशि दे दी जाएगी। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। यदि जानकारी को लेकर मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में हम निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूले। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।